सभी को मेरा नमस्कार मैं देवान्चु आज फेर आपलो के सामने प्रस्तूत करती हूँ श्रीमन भगवत गीता के प्रतम अध्या के तेर्विश लोकी व्याक्यां ततह शंखाश्च भर्येश्च पनवानक गौमुखह सहस्वा भयन्यन्तहस शब्तस्तु मुलो भवत युद्ध भयंकर होते हैं और ये इतिहास में सबसे बड़ा भयंकर युद्ध का आरंब था भिश्म पितामा के शंक के बाद शंक और नंगाडे मृदंग और धोल एक साथ बजने लगें इसकी आवाद मनुरंजक नहीं थी बहुती डरावनी थी युद्ध मनुरंजक नहीं होते इसलिए जब युद्ध का फैसला किया जाता है तो उसमें जो भी हो जो भी किया जाता है हर चुनौती का सामना हमें करना पड़ता है और हर चुनौती एक हालात लाती है उसके हिसाब से ही तयारी करनी पड़ती है तो ये वे श्लोक की व्याक्या, कल मैं आपके सामने फिर आऊंगी कुछ नए श्लोक की व्याक्या तब तक के लिए नमस्ते, एंजय श्री कृष्णा